वहीं देखिए, आपको बता दें कि कांग्रेस की गारंटियों और रोज़गार के मुद्दे पर बीजेपी विधायकों ने सदन के बाहर भी प्रदर्शन किया। गारंटियाँ और बजट को लेकर सरकार को जमकर घेरा के साथ ही सीएम पर झूठ बोलने तक के आरोप लगाए गए हैं। तो बीजेपी विधायकों का प्रदर्शन आप देखिए, कहा है कि सीएम झूठ बोल रखे हैं। कांग्रेस की गारंटियों पर जमकर घेरा।
अब प्रश्न सुक्खू सरकार का नहीं है। पहला बजट जिसमें झूठ के सिवाय कुछ भी साबित नहीं हुआ, एक साल का कार्यकाल बीतने के बावजूद पहले बजट की तमाम घोषणाएँ अभी योजना का रूप ही नहीं ले पाई, जमीन पर अभी तक आ ही नहीं पाई। और उसके बाद दूसरा बजट अभी जो हाल ही में प्रस्तुत किया है, उसमें अधिकांश वही बातें जो पहले बजट में इन्होंने कही थी, उन्हीं बात, बातों को रिपीट करने की कोशिश करके एक प्रयास किया है, फिर से वही झूठ की बातें की हैं। हम आज इस प्रदर्शन के माध्यम से यही कह रहे हैं कि आपने चुनाव में आने से पहले झूठ बोला, झूठी गारंटियां दी और वो साबित हो गया कि चौदह महीने बीतने के बावजूद भी उसमें आप एक भी गारंटी को पूरा करने की परिस्थिति में नहीं। उसके बाद दूसरा झूठ जो पहला बजट दिया उसमें भी आपने झूठ बोल करके लोगों को बहुत लोक लुभावनी बातों को कह करके गुमराह किया और जमीन पर उसमें कुछ हुआ नहीं। और उसके बाद एक साल का कार्यकाल बीत गया, लेकिन एक भी योजना उस बजट में से लागू नहीं हो पाई। उसके बाद जो दूसरा बजट अभी हाल में आया है उसमें भी उसी प्रकार की परिस्थिति है। और इसलिए बजट सत्र चल रहा है तो बजट सत्र के दौरान हमारा फोकस आज का प्रमुख रूप से इसी बात पर है और कितना झूठ की पहली बैठक में एक लाख नौकरियाँ निकाल दी जाएँगी और उसके बाद पांच साल में पांच लाख नौकरी दे दी जाएंगी। और उसके बाद आगे बढ़ करके बजट में ये पहले बजट में कहा कि तीस हजार नौकरियां दे दी जाएंगी। जिन बच्चों ने नौकरियों के लिए एग्जाम दे रखे हैं, क्वालिफाई किए हैं, रिजल्ट नहीं निकला है अभी तक उनका, और उसके बाद वो रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, चौदह महीने बीत गए। आज प्रश्न पैदा होता है कि सभी बेरोजगार सड़कों पर हैं, आउटसोर्स वाले सड़कों पर हैं, कर्मचारी सड़कों पर हैं, पेंशनर सड़कों पर हैं।